परिचय अबाओ इस पाठ में हम जनन के बारे में विस्तार से चर्चा करें। परिचय अबाओ इस पाठ में सक्षम हो जाएंगे। मानव में जनन प्रक्रिया को समझना। रितुस्त्राव रजोधर्म को समझना। मानव में लेंगिक जनन। मनिश्य एक लिंगी या एका लिंगा श्रई होते हैं। दो लिंग निश्चित बाहे अकारि की लक्षणों जिनें दुईतियक लेंगिक गुण कहते हैं। उसमें भी भिन्न होते हैं। इसे लेंगिक दुई रूपता कहते हैं। मानव में जनन अंग, नर में व्रिशन और मादा में अंडाशे, योवना रंब की प्राप्ति के पश्चात कारे करना प्रारंब कर देते हैं। योवना रंब या लेंगिक परिपक्वता। किशोरा वस्था के दौरान यानि समय में योवना रंब लेंगिक परिपक्वता की वो अवधी है जिसमें जनन अंग सक्रिये हो जाते हैं। मानव नरों में लेंगिक परिपक्वता तेरा चौधा वर्ष की आयू में जबकि मादाओं में दस बारा वर्ष की आयू में प्रारंब हो जाती है वरिशन और अंडाशे जीवन ख्षमता वाले युगमकों को उत्पन्न करते हैं तथा ये हार्मोनों जैसे नरों में वरिशन द्वारा टेस्टोस्टेरोन और मादाओं में अंडाशे द्वारा एस्टोजेन तथा प्रोजेस्टेरोन को भी स्रावित करते हैं नर जनन तंत्र जनन कोशिका उत्पादित करने वाले अंग एवं जनन कोशिकाओं को निश्येचन के स्थान तक पहुचाने वाले अंग संयुक्त रूप से नर जनन तंत्र बनाते हैं. मानव नर जनन अंग है, वृशन, अधी वृशन, शुक्रवाहक, मूत्रमार्क, शिश्न, शुकराशय ग्रंथियां, पुरस्त यानी प्रोस्टेट ग्रंथी और काउपर ग्रंथियां नर जनन ग्रंथियां हैं. व्रिशन व्रिशन छोटे आकार के एक जोड़े अंडाकार और गुलाबी रंग के अंग होते हैं, जो की एक पतली भित्ती तौचिय थैली जिसे व्रिशन कोश कहते हैं, उसमें उपस्तित होते हैं. व्रिशन कोश ताप नियामक के रूप में कारी करते हैं, जो की साधारन शुक्र जनन के लिए व्रिशन का ताप शरीर के ताप से एक से तीन डिग्री सेलसियस तक कम रखते हैं, क्यूंकि अधिक शारिरिक ताप व्रिशन के शुकराणों का निर्मान करने वाले उत्कों को व्रिशन में शुक्राणों का निर्मान करने वाली जनन ग्रंथियों सहित लगभग 900 पतली तथा घुमावदार शुक्र जनक नलिकाएं पाई जाती हैं। अधी व्रिशन यानी APD-Demis अधी व्रिशन एक कुंडली कृत नलिका जैसी सनजना है जो की स्थाई रूप से व्रिशन से जोड़ी होती है और शुक्राणों के भंडार ग्रह की भाती कारे करती है जहांपर की शुक्राणों परिपक्व और गतिशील हो जाते हैं। शुक्रवाहक भी लंबी, संक्री और नलिकादार सनजना है ये स्खल निये, वाहनी और मूतर आशे से निकली हुई एक वाहनी के जुड़ने से बनता है जिससे यह शुक्राणों और मूतर यानी पेशाब दोनों का वहन करता है और इस प्रकार यह मूतर जनन नलिका भी कहलाता है। मूतर मार्ग पुरुष के शिशन के माध्यम से गुजरता हुआ, बाहर की ओर एक छिद्र के रूप में खुलता है। शिशन शिशन पुरुष का बाहे जनन अंग बनाता है। यह एक बेलनाकार उर्ध्व मोटी पेशिये भित्तियों युक्त मैथुन अंग है। शिशन के समवेदन शील सिरे को मुंड कहते हैं, जो की सिकुड़ी हुई त्वचा से ढखा हुआ होता है, जिसे लिंग मुंडच्छत कहते हैं। नर जनन ग्रंथियां नर में तीन प्रकार की जनन ग्रंथियां पाई जाती हैं। शुक्राशय ग्रंथियां पुरस्थ यानि प्रोस्टेट ग्रंथियां और काउपर ग्रंथियां शुक्राशय ग्रंथियां एक जोड़ी पतली भित्ती युक्त पीशिये लंबी पुट्टियां यानी सैख होती हैं, जोकी शुक्राणों के पोशन के लिए तरल स्रावित करती हैं पुरुस्त यानी प्रोस्टेट ग्रंथि एक एकाकी, दीरगाकार तथा पलिरुपित ग्रंथि हैं, जोकी मूत्राशय के बिलकुल नीचे स्थित होती हैं, यह तरल स्रावित करती हैं, जोकी मूत्र मार्ग में मुक्त किया जाता है का उपर ग्रंथियां एक जोड़ी सफेद मटर के बीच के आकार की ग्रंथिया हैं, जोकी शिश्न के आधार पर उपस्तित होती हैं, यह ख्षारिये वीर का स्रावन करती हैं, जोकी मूत्र की अमलता को उदासीन करता है, तथा शुक्राणूओं को सक्रिये करता है, और पुरुष शुक्राणूँ अती सूख्ष्म, गतिशील और कशाभिये युगमक होता है, यह शीर्ष, मद्देखंड और एक कमपन शील पूँच का बना होता है, यह अंडाणूँ के साथ सनलैथ होता है और जनक जीन को संतती तक पहुँचाता है मादा जनन कोशिकाएं या अंड अंडाशयों में बनते हैं, तथा कुछ हार्मोनों के निर्मान के लिए भी उत्तरदाई होते हैं मादा मानव के जनन अंग हैं अंडाशय, अंड वाहिनी नलिकाएं, गर्भाशय, यौनी, मादा जनन ग्रंथियां जैसे बार्थोलिन ग्रंथियां और स्तन अंडाशय मादाओं का प्रात्मिक जनन अंग है, यह एक जोड़ा छोटे आकार की बादाम की आकृति वाली और सफेद रंग की संदचनाएं होती हैं, जोकी उदर के श्रोनी में उपस्तित होती हैं आंतरिक रूप से प्रतेक अंडाशय बहुत संख्या में आपरिपक्व प्रात्मिक या अंडाशय पुटक के साथ होते हैं, अंडाशय अंड जनन यानी उजैनिसिस के द्वारा जनन कोशिका में अंड बनाता है, तथा एस्ट्रोजन तथा प्रोजेस्टेरोन का स्रावन क अंड वाहिनी नलिका अंड वाहिनी नलिकाएं एक जोड़ी लंबी, कशाभिये, पेशिये और नलिकादार संदचनाई हैं, जो की अंडाशय के निकट से लेकर गर्भाशय तक फैली हुई होती हैं प्रतेक अंड वाहिनी नलिका का बाहरी भाग अंडाशय के निकट स्थित होता है, इसमें एक चोड़ा छिदर होता है, जिसे आस्टियम कहते हैं, और अंडाशय के द्वारा निकले हुए अंड को प्राप्त करने के लिए अंगुली सदरश प्रक्षेब होते हैं, जिनें जालर यानि फिम्ब्री कहते हैं। गर्भाशाय गर्भाशाय एक बड़ी पेशिय आकार की तथा नाशपाती सद्रिश सनचना है, जो मूत्राशय और मलाशय के बीच शुरोणी में उपस्तित होता है और अंतर रोपन यानि इंप्लान्टेशन, अप्रान्यास और गर्भ यानि फीटल के विकास के लिए उत्तरदाई होता है। इसका आंतरिक अस्तर अत्यधिक समवहनिय और गरंथिल होता है, तथा गर्भाशय ग्रीवा कहलाता है, जो की यानि में खुलता है। यानि यानि एक लंबी पेशिय नलिकदार सनचना है, जो की गर्भाशय की ग्रीवा से पीछे तक फैली हुई होती है। तथा यानि छिद्र द्वारा अंत में प्राकोस्ट यानि वेस्टी बुले में खुलती है। मैथुन के दौरान जब वीर यौनी में मुक्त होता है तो यहाँ मैथुन यानि संयोजन गोहा की तरहा कारे करती है और शिशु के जन्म के दौरान शिशु इसमें से ही होकर गुजरता है इसलिए यहाँ जन्म गोहा की भादी भी कारे करती है मनिश्यों में लेंगिक जनन की प्रक्रिया नर्युगमक या शुकराणू अतिस्शक्रिये तथा गतिशील होते हैं, जो गर्भाशय ग्रीवा के द्वारा गर्भाशय में गति करते हैं और अंडवाहनी नलिकाओं में पहुँच जाते हैं अंडवाहनी नलिकाओं में केवल एक शुकराणू ही अंडवाहनी नलिकाओं में प्रवेश करने पर ही होता है अंडवाहनी नलिकाओं में युग्मनच यानी जाइकोट का भुरूनिय परिवर्थन यानी विकास तुरंत प्रारंब हो जाता है तथा सगर्भता यानी गर्भावस्था शिरू हो जाती है जबकि रितुस्राव यानी रजुधर्म बंध हो जाता है भुरून गर्भावशे में पहुँचने के लिए नीचे चला जाता है गर्भावशे की मोटी भीत्री परत में भुरून का अंतर स्थापित होना ही अंतरोपन कहलाता है तब गर्भावशे की दीवार और भुरून के मध्धे एक विशेश उतक जिसे अपरा कहते हैं उसका विकास हो जाता है जो की भुरून को ऑक्सीजन तथा पोशन की आपूर्ती एवं कार्वन डायोकसाइट तथा भुरून द्वारा उत्पन उत्सरजी अवशिष्ट पदार्थों को बाहर निकानले का कारे करता है गर्भाशे के अंदर गर्भ यानि फीटल के विकास से लेकर बच्चे के जन्म की अवधी को गर्भावदी यानि जैस्टिशन के अंत पर पूर्विक्सित गर्भ यानि फीटल को जन्म देने की प्रक्रिया को प्रसफ यानि पार्ट्यूरिशन कहते हैं मा के शरीर के अंदर बच्चे के विकास की प्रक्रिया में लगभग नौ महीने का समय लगता है रितुस्राव यानी रजोधर्म रग्तवाहिका के साथ यौनी से रग्तस्राव के रूप में गर्भाशे की मोटी और मुलायम आंतरिक दिवारों के तूटने तथा हटने को रितुस्राव यानी रजोधर्म कहते हैं अंडाशे और गर्भाशे में प्रतेक 28 दिन या एक महीने बाद आतरुत बहाव की घटना का चक्र होता है जिसे मादा मानवों में आतरुत चक्र यानी मेंस्ट्रुल साइकल या लेंगिक चक्र कहते हैं या चक्र दो से आट दिनों तक चलता है क्या आप जानते हैं शुक्राणूं वीर्रे यानी सिमन का केवल दस प्रतिशत भाग ही बनाते हैं मादा एक वर्ष में लगभग 13 अंडे देती है जबकि मादा मानव जननकाल के दौरान लगभग 416 अंडे देती है मानव मादा में यौवना रंभ पर प्रथम रितुस्राव रजोधर्म जिसे रजोधर्शन यानी मेनार्क कहते हैं इसका प्रारंभ होता है रजोनी वृत्ती यानी मीनोपॉस वहकाल है जब मादा मानवों में अंडोध सर्ग और आत्रोध चक्र स्थाई रूप से हमेशा के लिए बंध हो जाता है नई जन में शिशू का औसदभार 3.5 किलोग्राम होता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं मानव एक लिंगी होते हैं तथा लेंगिक दुई रूपता दर्शाते हैं नर जनन तंत्र व्रिशन, अधिव रिशन, शुक्रवाहक, मूत्रमार्ग और शिश्न से मिलकर बनता है शुक्राशय ग्रंथियां, पुरुस्थ यानि प्रॉस्टेट ग्रंथियां और काउपर ग्रंथियां नर की सहायक जनन ग्रंथियां है मादा जनन तंत्र अंडाशय, अंडवाहिनी नलिका, गर्भाशय, योनी और भग से मिलकर बनता है बार्थोलिन ग्रंथिया और स्तनमादाओं की सहायक जनन ग्रंथिया हैं आर्थ्व चक्र के अंतरगद अंडाशय में होने वाले चक्रिये परिवर्तन और जनन काल के दौरान मादा जनन ख्षित्र में होने वाले परिवर्तन सम्लित हैं यह चक्र लगभग एक माह में पूरा होता है। यह चार प्रवस्थाओं, पुटक प्रवस्था, अंडोत सर्ग प्रवस्था, सरावी प्रवस्था और आर्थ्व प्रवस्था से मिलकर बना होता है। यह यौवना रंभ पर प्रारंभ होता है और रजोनी वृत्ति यानि मीनो पॉस पर पून रूप से बंद हो जाता है ब्रून ये परिवर्धन के अंतरगत घटनाओं की एक श्रिंखला होती है जिसमें युगमनज जाईकोट एक ब्रून में बदल जाता है इसके अंतरगत प्रावस्थाएं जैसे युगमक जनन यानि गैमी टोजे नैसिस, दिशेचन, विदलन यानि क्लिवेज, अंतरोपन, अपरान्यास, गरभावदी यानि जैस्टिशन, अंडि जनन यानि उजे नैसिस और प्रसव यानि पाट्यूरिशन समलित होती है